दशमलव की तुलना के उदाहरण। तीन संख्याओं 542.5, 542.56 और 542.561 की तुलना करें। सभी संख्याओं में पूर्ण संख्या वाला भाग समान है, लेकिन उनके दशमलव वाले भाग भिन्न-भिन्न हैं। सभी असमान दशमलवों को उनके अंत में शून्य बढ़ाकर समान दशमलवों में बदलें। अब संख्याएँ 542.500, 542.560 और 542.561 होंगी। केवल दशमलव वाले भाग पर ध्यान केंद्रित करें। पहली संख्या 500 हजारवां है, दूसरी संख्या 560 हजारवें को निरूपित करती है और तीसरी संख्या 561 हजारवें को निरूपित करती है। इसलिए 542.561 बड़ी संख्या है 542.5 और 542.56 से। इसी प्रकार 542.56 बड़ी संख्या है 542.5 से। इस तरह 542.561 बड़ी है 542.56 से, जो बड़ी है 542.5 से।